आज जानेंगे गेस्ट्रूम से जुड़े मुख्य वास्तुनियां अतिथी देवो भवा भारतिय संस्कति में अतिथी को भगवान का दर्जा दिया गया है और वास्तुशास्त्र में गेस्ट्रूम के लिए नौर्थ वेस्ट जोन को सर्वोत्तमाना गया है इसलिए आपके घर में आने वाले में सभी सदसे जो कुछ ही समय के लिए आपके घर में मह्मान है उन्हें North West Zone में ही ठहराएं अगर आपका guest room North West Zone में है तो वहां के लिए off-white और white colors को प्राथ मिक्ता देनी चाहिए आपको शायद है जानकर आश्चर होगा कि हमारी case story में कई तरह की समस्यां सामने आती हैं कुछ लोग दुखी हैं कि उनके हैं मेहमान हमेशा बरकरार रहते हैं तो कुछ का मानना है कि उनके हैं guest rooms बस खाली ही पड़े रहते हैं और उसमें कोई नहीं आता दरसल जाने अंजाने लोग मेहमानों को अपने घर के गलत वास्तु जोन में ठहराना शुरू कर देते हैं जिसके कारण ऐसी समस्यां सामने आती हैं मेहमानों को कभी भी घर के southwest भाग में न ठहरा हैं क्योंकि जिस घर में SOUTHWAYS भागमे महमानों के लिए कमरा दिजाइन किया जाता है वहां महमान अधिकार जमाने लगते हैं और जिसके कारण परिवार में समस्यायां सामने आती हैं आप चाहें तो अपने मेहमानों को उत्तर या उत्तर पूर्वी भाग में भी ठहरा सकते हैं अगर आपको लगता है कि किसी कारण आपके अपने आपसे रूठे हुए हैं या आपको याद ही नहीं करते और आपके घर का अतिति कक्ष हमेशा खाली पड़ा रहता है तो उपाय सरूप अपने गेस्ट रूम में नीली पंकुडियों वाले ये पौधे लगाएं फगेट मी नॉट आइरिस या ब्लू बैल ये पौधे लगाने से निश्चित ही आपके संबंध अपने रिष्टेदारों से सुधरेंगे और आपके घर भी मेहमानों के शुब कदम पढ़ने लगेंगे तो खुश रहें, स्वस्त रहें और हमसे जुड़े रहें कुछ नई टिप्स लेकर आपकी पंडितायन छवी शर्मा कल फिर उपस्तित होगी तब तक आज के आनन्द की जाए